सीधे मैं सिरसा साहब के पास चलता हूं। सिरसा साहब, पंजाबी में एक टर्म है टोटल सियापा, इस नाम से मूवी भी बनी है, क्या यही हुआ है पंजाब की कांग्रेस की राजनीति में?
देखो, navjot singh sidhu एक मानव बम हैं, ह्यूमन बम हैं, अनगाइडेड मिसाइल हैं। ये कहीं भी जाके फट सकता है और ख़ास तौर पर वहाँ फटना पक्का तय है जो इसको संरक्षण देगा, जो इसको सहारा देगा, जो इसको अपने साथ रखेगा, ये उसी को ही करेगा। सबसे पहले तो मेरा अपना आंकलन ये है, जो अभी विनोद जी ने कहा, मेरा पहले दिन से आकलन है। मैं पंजाब की अकाली, शिरोमणि अकाली दल की कोर कमेटी की मीटिंग में बैठा था जब मुझे पता चला कि navjot singh sidhu प्रेसिडेंट पीसीसी को मुख्यमंत्री नहीं बनाया गया, रंधावा को मुख्यमंत्री बनाया जा रहा है। दो तीन मिनट अभी बैठे थे, पाँच मिनट अगली मीटिंग की बातचीत शुरू हुई थी, बोले रंधावा को नहीं बैठाया जा रहा, अब किसी और को बनाया जा रहा है। तो उतनी देर में रंधावा साहब गाड़ी लेके गवर्नर हाउस की तरफ चले तो पता लगा अभी चन्नी को बनाया जा रहा है, तो उनकी गाड़ी बीच में रुकवा दी गई। एक एक घंटे के लिए कई मुख्यमंत्री बने उस दिन और अंत में सरदार चरणजीत सिंह चन्नी जी को मुख्यमंत्री बनाया गया। मेरा आंकलन उसी वक्त ये था कि आज navjot singh sidhu का पंजाब की कांग्रेस पॉलिटिक्स से मतलब मसला ख़त्म हो गया, क्योंकि जो विनोद जी ने कहा है, मेरी उसी दिन यही प्रतिक्रिया थी कि किसी भी सूरत के अंदर दलित मुख्यमंत्री को रिप्लेस नहीं किया जा सकता, क्योंकि पंजाब के बाहर जो दलित मुख्यमंत्री को रिप्लेस करने का खमियाजा कांग्रेस को भुगतना पड़ेगा, उसके लिए कांग्रेस कभी तैयार नहीं होगी। दूसरी बात, navjot singh sidhu ने सरदार चरणजीत सिंह को मुख्यमंत्री के रूप में हल्के में आंक लिया। चरणजीत सिंह जो हैं वो ज़मीन से चले थे, उन्होंने navjot singh sidhu को पटकनी दे दी। डीजीपी वो चट्टोपाध्याय को लगाना चाहते थे, इन्होंने इकबाल सिंह सहोता को लगा दिया। वो चीफ सेक्रेटरी किसी और को लगाना चाहते थे, इन्होंने और को लगा दिया। उन्होंने नाम दे दिया था अपने, इसका एडवोकेट जनरल का नाम अप्रूव भी हो गया, लेकिन चरणजीत सिंह चन्नी ने कल अपना देओल को वो लगा दिया। अब बात आई जो आज सुबह से विषय बना हुआ था, वो था कि navjot singh sidhu किसी भी सूरत में ये बर्दाश्त करने को तैयार नहीं थे कि रंधावा को होम मिनिस्टर बनाया जाए, गृह मंत्रालय दिया जाए और उनका जो प्रगट सिंह है उसको गृह मंत्रालय ना दिया जाए। ये बर्दाश्त करने को कतई तैयार नहीं थे। ये उनके सीमा जो थी बांध टूट गया, उनको समझ आया मुख्यमंत्री मैं बन नहीं सकता, जो सत्ता का आनंद लेना चाहता था वो चरणजीत सिंह चन्नी लेने को तैयार नहीं है। तो जो अंत में उनके पास बचा, जो हमेशा वो कहा करते थे कि बाबा जी का ठुल्लू, अब बाबा जी का ठुल्लू जब उनके पास बचा तो मुझे लगता है उन्होंने लगा कि ये मेरे लिए ठीक नहीं है, मैं छोड़कर भागे। तो navjot singh sidhu ने पंजाब का बहुत बड़ा नुकसान किया है। एक बात हमें जरूर याद रखनी चाहिए, साढ़े चार साल तक Capt Amarinder Singh को वो बदल ना पाए। कांग्रेस की क्या मजबूरी थी कि ऐसे लथार्ज मुख्यमंत्री को बनाया, और उसके बाद पंजाब में ये घमासान जो है वो केवल एक कारण से है। अगर दीपक जी आप ये समझ पा रहे हों, रिमोट कंट्रोल से जो केंद्र के अंदर इनकी हाई कमांड है जो दिल्ली में बैठी है, जो रिमोट कंट्रोल से गांधी परिवार चलाना चाहता है, कभी वो रिमोट कंट्रोल राहुल छीन के ले जाता है तो कभी वो प्रियंका छीन कर ले जाती है, कभी वो वापस सोनिया खींच कर ले आती है। तो जो रिमोट कंट्रोल से पंजाब को चलाने की कोशिश की जा रही थी, उसके कारण ये सारा आज पंजाब के लोगों को खमियाजा भुगतना पड़ रहा है।
ठीक है,
क्योंकि दीपक जी मुझे चले जाना है, इसके बाद मेरे एक प्रोग्राम है, मैं आपको अंत में एक बात जरूर कहना चाहता हूँ।
ठीक है,
इसीलिए शिरोमणि अकाली दल बार बार एक बात कहती है कि जो पर, जो हमारा देश है ये एक एक खूबसूरत ढांचा है, इसके अंदर फेडरल सिस्टम ही कामयाब हो सकता है। जो रीजनल पार्टीज हैं वही कामयाब हो सकती, क्योंकि उनकी सोच अपने सूबे तक सीमित होती है। और जब रिमोट कंट्रोल से सरकारें बनाई जाती हैं तो फिर ये देखा जाता है ये मेरे नेड़े है, ये मेरे पास में है, तब ये सारे के सारे मुद्दे खत्म हो जाते हैं कि कौन काबिल है और कौन नालायक है। अंत में मैं बस यही कहना चाहता हूँ, मैं तो पंजाब के लिए हाथ जोड़कर अरदास करता हूँ, पंजाब को ये केंद्र शासित जो रिमोट कंट्रोल हैं इनसे किसी तरीके जान छुड़ाने का मौका मिले। 2022 के चुनाव में शायद पंजाब के लोग इस बात को समझ पाएंगे और ये रिमोट कंट्रोल से जो लोग सरकारें चलाना चाहते हैं इस रिमोट कंट्रोल को उखाड़ कर बाहर फेंकेंगे।